नमस्कार, मैं हूं अमित और ये है दोस्तों Realme Narzo 70 Pro 5G जो कि आज इंडिया में लॉन्च हो चुका है। लगभग बीस हज़ार रुपये का इसका प्राइस होने वाला है। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करते हैं इसी डिवाइस का और देखते हैं कि लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइस में दोस्तों ये डिवाइस कैसा है। लेकिन हाँ, साथ ही comparison भी करेंगे iQOO Z9 के साथ में, क्योंकि इन दोनों ही फ़ोन्स का प्राइस लगभग बीस हज़ार रुपये है। तो ये जानना बेहतर होगा दोस्तों कि आपको दोनों में से कौन से फ़ोन की तरफ जाना चाहिए। स्टार्ट करते हैं एक क्विक अनबॉक्सिंग के साथ Realme Narzo 70 Pro 5G की। और कुछ ऐसा सा रिटेल बॉक्स हमें देखने को मिलता है दोस्तों Realme Narzo 70 Pro का। Typical Narzo style blue colour का बॉक्स है। सामने की तरफ लिखा है 70 Pro, नीचे है Narzo। अगर मैं करता हूँ उसको रियर साइड में तो यहाँ पे लिखे हैं कुछ की हाईलाइट फीचर, जिसके बाद ऑफकोर्स हम करने वाले हैं आगे इस वीडियो में। तो चलिए फिर अनबॉक्स कर लेते हैं इस बॉक्स को। और सबसे पहले है ये एनवलप, यहाँ पे दोस्तों एक बारकोड दिया गया है। अगर आपको फ्री सिक्स मंथ का एक्सटेंडेड वारंटी चाहिए तो इस बारकोड पे जाकर आप फीडबैक शेयर कर सकते हैं, तो आपको सिक्स मंथ का एक्सटेंडेड वारंटी मिल जाएगा। और इस एनवलप में दोस्तों एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर, कुछ डॉक्यूमेंटेशन और एक सिम इजेक्टर टूल दिया गया है। और अब है दोस्तों ये मेन डिवाइस जो कि हमारे पास अवेलेबल है ग्रीन कलर में। और ये हम देख सकते हैं दोस्तों first look Realme Narzo 70 Pro का। ये आपको ड्यूअल ग्लास डिज़ाइन के साथ में देखने को मिलता है। यहाँ पर मैट फिनिश है और यहाँ पे ग्लॉसी बैक पैनल। फिलहाल के लिए मैं रखता हूँ इसको साइड में। देखते हैं बॉक्स के कुछ और कंटेंट। एक सुपर बुक चार्जर जो कि आता है 67 वोल्ट के आउटपुट रेटिंग के साथ में, और लास्ट में USB A to type C data cable. और अब Realme Narzo 70 Pro से स्टार्ट करते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं इस डिवाइस के बारे में, फिर हम जाएंगे comparison की तरफ। बात करते हैं सबसे पहले फ़ोन के डिज़ाइन की दोस्तों। तो हाँ, रियर बैक पैनल आप देख सकते हैं दोस्तों, अच्छा डिज़ाइन है। ग्लास बिल्ड हमें देखने को मिलता है इसके रियर पैनल में भी। Realme से कह रहा है दोस्तों हॉरिजन ग्लास डिज़ाइन, या फिर आप इसे ड्यूअल ग्लास डिज़ाइन भी कह सकते हैं। नीचे की तरफ से दोस्तों यहाँ पर मैट फिनिश दिया गया है और ऊपर की तरफ से ये ग्लॉसी बैक पैनल के साथ में आ रहा है। तो हाँ दोस्तों, थोड़ा सा डिफरेंट है। वैसे इस प्राइस में Realme ने पहले ग्लास बैक नहीं दिया है, तो ये अच्छा है दोस्तों, काफ़ी प्रीमियम भी लग रहा है। इस फोन का हैंड्स ऑन फील और हैंड्स ऑन ग्रिप भी हमें अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात कर रहा हूँ साइड की दोस्तों, तो यहाँ पर आप फ्रेम देख सकते हैं। इसका फिनिश दोस्तों मेटल जैसा दिया गया है और आप कह सकते हैं एक बॉक्सी डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट साइड की बात कर रहे हैं तो 6.67 इंच का स्क्रीन साइज दिया गया है दोस्तों। ये एक ओलेड पैनल है। यहाँ पर हमें 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले में देखने को मिलता है। 2000 निट्स का पीक ब्राइटनेस यहाँ पे दिया गया है। वैसे कलर्स वगैरह आप देख सकते हैं, अच्छे कलर्स है दोस्तों। डिस्प्ले से ऐसे कोई भी इशूज हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। लेकिन हाँ, सबसे इंटरेस्टिंग दोस्तों इसके ब्लोटवेयर। जैसे ही मैंने इसको फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया दोस्तों, यहाँ पर हमें कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता है। सिर्फ एक या दो एप्लीकेशन थी दोस्तों जो कि प्री लोडेड थी, उसको भी अगर आप चाहें तो अनइंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन अब दोस्तों Realme का ये फ़ोन पूरी तरह से ब्लोटवेयर फ्री हो गया है, मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। तो ये तो दोस्तों काफ़ी इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला है Realme के इस डिवाइस में।
Realme UI 5.0 version के साथ में काम कर रहा है। एंड्रॉइड 14 पे दोस्तों ये बेस है। अगर हम बात कर रहे हैं कैमरा की तो ये इस फोन का की हाईलाइट फीचर है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे Sony I M X eight nine zero sensor का यूज़ किया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, ओ I S का सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा और इस फोन में हमें अल्ट्रावाइड सेंसर भी देखने को मिल जाता है। कुछ इमेजेस हमने यहाँ पर कैप्चर करी है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। फर्स्ट इंप्रेशन सच में काफ़ी अमेजिंग था। ये सेंसर पहले हमें लगभग तीस हज़ार से ऊपर के फ़ोन्स में देखने को मिलता था, लेकिन इस प्राइस के हिसाब से दोस्तों डेफिनेटली ये बेस्ट कैमरा फ़ोन हो सकता है। यहाँ पर हमें ओ I S का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। वीडियो क्वालिटी भी अच्छी थी दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे MediaTek Dimensity seven zero five zero chipset का यूज़ किया गया है, जिसको कि हम काफ़ी सारे डिवाइसेज में ऑलरेडी टेस्ट कर चुके हैं। तो खैर इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। एक डिसेंट सा चिपसेट है, करीब छः लाख के आसपास के आपको बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं और परफॉर्मेंस में ऐसे इस चिपसेट के साथ में कोई इशू हमें देखने को नहीं मिलता है। इस फोन का दोस्तों एक और की हाईलाइट फीचर है जो कि है एयर गेस्चर, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से काम करता है। अब ये कितना ज़्यादा प्रैक्टिकल होगा ये तो आने वाला टाइम बताएगा दोस्तों, लेकिन हाँ एयर गेस्चर का फीचर हमें इस फोन में देखने को मिल रहा है। फ़ोन में फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया गया है दोस्तों, सिक्सटी सेवन what के फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। स्पीकर्स वगैरह ठीक थे दोस्तों, ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। तो ओवरऑल दोस्तों एक कंप्लीट पैकेज आपको मिलता है narzo 70 pro 5G में। लेकिन हाँ दोस्तों, इसका जो कंपटीटर है वो बन जाता है iQOO Z9, क्योंकि इस फ़ोन का प्राइसिंग भी लगभग बीस हज़ार रुपये है। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो में comparison करके देखते हैं कि कौन सा फ़ोन किस मामले में बेहतर है और आपको कौन से फ़ोन की तरफ जाना चाहिए। तो चलिए फिर डिज़ाइन से ही स्टार्ट करते हैं और आप देख सकते हैं इन दोनों ही फ़ोन का रियर डिज़ाइन। दोस्तों डिज़ाइन के मामले में मैं कहना चाहूँगा डेफिनेटली यहाँ पर narzo 70 pro बेहतर है, चाहे यहाँ पर हम हैंड्स ऑन फील की बात कर रहे हैं, हैंड्स ऑन ग्रिप की बात कर रहे हैं, या फिर अगर मैं बात कर रहा हूँ उसके रियर पैनल की, क्योंकि यहाँ पे आपको ग्लास बिल्ड देखने को मिल जाता है, जबकि iQOO Z9 में ये एक प्लास्टिक बिल्ड आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों ऐसा फील भी होता है, जी हाँ, ये थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है अगर हम दोनों ही फ़ोन्स को कंपेयर कर रहे हैं। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों फ्रंट साइड की, तो दोनों ही फ़ोन्स आते हैं 6.67 इंचेस के स्क्रीन साइज़ के साथ में। दोनों ही फ़ोन्स लगभग बराबर भी हैं, डायमेंशंस भी ऑलमोस्ट सेम हैं और दोनों ही फ़ोन्स फ्लैट डिस्प्ले के साथ में भी आते हैं। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों वेट की, तो वो लगभग आप सेम कह सकते हैं। 195 ग्राम के वेट के साथ में हमें देखने को मिलता है narzo 70 pro, जबकि 188 ग्राम के वेट के साथ में iQOO Z9 है। यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ थिकनेस की दोस्तों, तो 7.8 mm iQOO Z9, जबकि 7.97 mm narzo 70 Pro हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों डिस्प्ले की, स्क्रीन साइज मैंने आपको ऑलरेडी बताया 6.67 इंचेस आपको दोनों ही फोन्स पे देखने को मिलेगा। डिस्प्ले क्वालिटी में दोनों ही फोन्स काफ़ी हद तक सेम हैं, दोनों ही फोन्स में ओलेड पैनल दिया गया है 128 के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर मैं कलर्स की तरफ देखता हूँ तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा इन दोनों ही फ़ोन्स में। ये आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, मैंने पॉज कर दिया है वीडियो को, आपको थोड़ा सा कलर्स का डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। थोड़े से वाइब्रेंट कलर दिखाता है दोस्तों realme के फ़ोन्स iQOO Z9 के comparison में, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। हालांकि डिस्प्ले क्वालिटी आपको दोनों ही फ़ोन्स का अच्छा देखने को मिलने वाला है। दोनों ही फ़ोन्स का डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है दोस्तों। narzo 70 pro में 2000 निट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया है, जबकि iQOO Z9 में 1800 निट्स का। तो काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले हैं, डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसे इश्यूज होने वाले हैं। इनफैक्ट अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों बेजल साइज़ की, हेड और चिन के साइज़ की, तो वो दोनों ही फ़ोन्स में लगभग सेम से हैं और नैरो बेजल आप कहेंगे दोस्तों वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो हाँ, मॉडर्न डिस्प्ले तो आपको देखने को मिल ही जाता है दोनों ही फ़ोन्स में, लेकिन इस प्राइस में दोस्तों हमें कर्व डिस्प्ले वाले फ़ोन भी देखने को मिल रहे हैं, तो इस बात का भी ध्यान रखना होगा, इन दोनों ही फ़ोन्स में कर्व डिस्प्ले नहीं है। चलिए चलते हैं थोड़ा सा और आगे, बात करते हैं दोस्तों फ़ोन की परफॉर्मेंस की। MediaTek Dimensity 7050 chipset के साथ में realme Narzo 70 Pro आता है, जबकि MediaTek Dimensity 7200 chipset के साथ में हमें iQOO Z9 देखने को मिलता है। यहाँ पर डेफिनेटली बेहतर है दोस्तों iQOO Z9। चाहे फिर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों बेंचमार्क स्कोर की, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं करीब 6 लाख के बेंचमार्क स्कोर हमें realme Narzo 70 Pro में देखने को मिलते हैं, जबकि करीब 7 लाख से भी ऊपर के बेंचमार्क स्कोर हमें iQOO Z9 में देखने को मिलते हैं। यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो हाँ iQOO Z9 थोड़ा सा ज़्यादा स्मूथ था, ये आप यहाँ पे नोटिस कर पाएंगे। इनफैक्ट यहाँ पर हमने एक छोटा सा speedtest comparison भी किया था, तो वहाँ पे भी iQOO Z9 दोस्तों थोड़ा सा बेहतर हमें देखने को मिला। और वैसे भी दोस्तों अगर हम चिपसेट के स्पेसिफिकेशन को देखते हैं तो वहाँ पे भी MediaTek Dimensity 7200 काफ़ी ज़्यादा बेहतर है MediaTek Dimensity 7050 से। तो हाँ, अगर परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो iQOO Z9 Realme Narzo 70 Pro से बेहतर हमें देखने को मिल रहा है। और अब आती है दोस्तों कैमरा की बात, तो यहाँ पे दोनों ही फ़ोन्स का कैमरा काफ़ी अच्छा है दोस्तों, हमने इसको प्रैक्टिकली यूज़ किया है, आप कुछ इमेजेस यहाँ पे देख भी सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं Sony IMX890 sensor के साथ में हमें Realme Narzo 70 Pro देखने को मिलता है, जबकि Sony IMX882 sensor के साथ में हमें iQOO Z9 देखने को मिल रहा है। दोनों ही फ़ोन्स में हमें OIS का सपोर्ट देखने को मिलता है, लेकिन हाँ यहाँ पर हमें अल्ट्रावाइड सेंसर देखने को मिल जाता है Realme Narzo 70 Pro में, जो कि iQOO Z9 में नहीं है। फ्रंट कैमरे की बात कर रहे हैं तो दोनों ही फ़ोन 16 मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरे के साथ में आते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर आप इमेजेस देख सकते हैं और जज कर सकते हैं कि आपको कौन से फ़ोन की इमेजेस ज़्यादा पसंद आ रही हैं। हालांकि ये मैं आपको जरूर बता दूं, Sony IMX890 sensor दोस्तों थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर है, काफ़ी सारे मामलों में यहाँ पर हमें बेहतर इमेजेस देखने को मिलती हैं। बाकी आप इन इमेजेस को देखकर नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको कौन से फ़ोन की इमेजेस ज़्यादा बेहतर लग रही हैं। वीडियो की बात कर रहे हैं तो दोनों ही फ़ोन में आप फोर के रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ के साथ में, one zero eight zero pixel sixty F P S पे दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड की गई है दोनों ही फ़ोन्स, तो यहाँ पर आप वीडियो क्वालिटी भी चेक कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे बात करते हैं बैटरी की, तो दोनों ही फ़ोन्स आते हैं फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ में। चार्जिंग स्पीड में यहाँ पे डिफरेंस है, 67 वाट का चार्जिंग सपोर्ट हमें Realme Narzo 70 Pro में देखने को मिलता है, जबकि 44 वाट का चार्जिंग सपोर्ट हमें iQOO Z9 में देखने को मिल रहा है। iQOO Z9 का दोस्तों हमने बैटरी ड्रेन और चार्जिंग टेस्ट comparison ऑलरेडी कर दिया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इसका हम बहुत ही जल्द करेंगे दोस्तों, तो उसके लिए आप स्टे ट्यून कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हैं तो इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोनों ही फोन्स में दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। यहाँ पे परफॉर्मेंस थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर था iQOO Z9 का, जी आप यहाँ पे देख सकते हैं। वैसे तो realme के फोन्स में भी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, लेकिन इस फोन में दोस्तों ये मुझे बहुत ज़्यादा स्मूथ देखने को नहीं मिला। खैर रिजल्ट आपके सामने हैं, आप खुद भी चेक कर सकते हैं। दोनों ही फोन्स में ड्यूल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं दोस्तों। दोनों ही फोन्स का साउंड क्वालिटी अच्छा था, तो यहाँ से तो कोई भी इश्यूज नहीं है। अगर मैं बात कर रहा हूँ यूआई की दोस्तों, तो Realme UI 5.0 version के साथ में हमें Realme Narzo 70 Pro देखने को मिलता है, जबकि फनटच OS के साथ में दोस्तों iQOO Z9 दिया गया है।
दोनों ही लेटेस्ट फ़ोन है दोस्तों और इसीलिए दोनों ही फ़ोन हमें एंड्रॉयड 14 के साथ में आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिल रहे हैं। कुछ एक्स्ट्रा फीचर की बात कर रहे हैं दोस्तों जो कि realme के फ़ोन में है लेकिन iQOO के फ़ोन में नहीं है। जैसे कि यहाँ पर हमें वेपर चैम्बर कूलिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है जो कि iQOO में नहीं है, तो अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं तो ये थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर होगा। इसके अलावा यहाँ पर हमें एयर गेस्चर देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ये। तो कुल मिलाकर दोस्तों कुछ ऐसा comparison निकल के आता है इन दोनों ही फ़ोन्स का। बेटर कौन सा है दोस्तों? परफॉर्मेंस के मामले में नो डाउट ही ज़्यादा बेहतर है, लेकिन हाँ अगर मैं बात कर रहा हूँ डिज़ाइन की, अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की, या फिर अगर मैं बात कर रहा हूँ चार्जिंग स्पीड की, तो ओवरऑल दोस्तों थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर है Realme Narzo 70 Pro iQOO Z9 के comparison में, ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। बाकी वैसे दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छे हैं। iQOO Z9 को मैं पिछले काफ़ी समय से यूज़ भी कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी एक्सपीरियंस बुरा नहीं है, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है इस प्राइस के हिसाब से। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में, हमने आपको comparison भी दिया है इन दोनों ही फ़ोन्स का और अनबॉक्सिंग के साथ में Realme Narzo 70 Pro की। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो को देखकर आप अपने लिए एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। इसीलिए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।